Assalamu alaikum. Welcome to Codanics. I am Hammad Tufail and I welcome you all on the behalf of Codanics on the 7 months online data science and AI training bootcamp. हम लोग स्टडी कर रहे हैं ब्रांचेज ऑफ mathematics, जिसमें हमने कुछ ब्रांचेज जो हैं वो स्टडी कर ली हैं, जिनमें से सबसे पहले आती है नंबर थ्री। नंबर थ्री के बाद अरिथमेटिक, थर्ड पे अलजबरा, फोर्थ ज्योमेट्री, फिफ्थ पे trigonometry, mathematical analysis, topology, combinatorics, calculus and last is statistics and probability. ये सब ब्रांचेज हैं क्योंकि मैथ जो है वो बहुत ही वास्ट फील्ड है, उसकी दो मेन ब्रांचेज जो हैं ये उनकी सब फील्ड्स हैं या सब ब्रांचेज हैं। तो जो दो मेन ब्रांचेज ऑफ mathematics हैं वो कौन कौन सी हैं जी? ब्रांचेज ऑफ mathematics, जो दो मेन ब्रांचेज हैं वो है pure mathematics and the second one is applied mathematics. What is the difference between pure mathematics and applied mathematics? अगर हम दोनों वर्ड्स पे हम थोड़ी गौर करें तो तवज्जो करने के बाद हमें यह पता चलता है जो PureMathematics है, this is all about abstract concepts, abstract aspects आइडियाज, कॉन्सेप्ट्स, वो तमाम चीज़ों को ये कंसर्न करता है जो कि बस एडवांसमेंट ऑफ मैथमेटिकल नॉलेज के लिए ज़रूरी हैं, बट इनकी जो रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एप्लीकेशन इन तमाम चीज़ों की ज़रूरी नहीं है। तो ये इसके लिए जो PureMathematics है इसमें कुछ थ्योरीज, थ्योरम्स और प्रिंसिपल्स होते हैं वो यूज किए जाते हैं for the advancement of mathematical knowledge. Theories जो हैं वो बनाई जाती हैं, प्रिंसिपल्स बनाए जाते हैं और कुछ थ्योरम्स जो हैं वो बनाए जाते हैं जिनकी बेसिस पे मैथमेटिकल नॉलेज जो है उसको एडवांस किया जाता है, अपग्रेड किया जाता है। बट इनकी जो रियल जो वर्ल्ड में या रियल वर्ल्ड में इनकी जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है वो ज़रूरी नहीं होती। थर्ड इनका पॉइंट है जी, real world application is not necessary. इसके बरक्स जो AppliedMathematics है, AppliedMathematics एक ऐसी मैथ की ब्रांच है जिसमें आपको बाय वर्ड ही पता चल रहा होगा एप्लीकेशन है, तो वो तमाम थ्योरीज, थ्योरम्स, प्रिंसिपल्स और जो आपकी एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स होते हैं उनको आप PureMathematics से लेके अप्लाई करते हैं रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। AppliedMathematics में जो थ्योरीज, थ्योरम्स और प्रिंसिपल जो बनाए जाते हैं PureMathematics से, उनके ज़रिए से वो जो मैथमेटिकल नॉलेज होता है उसको यूज़ किया जाता है और रियल वर्ल्ड पे उनकी एप्लीकेशन की जाती है जो रियल वर्ल्ड की जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनको सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ पे ideas, abstract concepts used to solve word problems, ठीक है जी। और इसमें एप्लीकेशन होती है mathematical knowledge, application of mathematical knowledge और mathematical methods from PureMathematics.
PureMathematics. और ये आपकी मैथमेटिकल नॉलेज जो है ये रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए यूज़ की जाती है। ये है जी मेन डिफरेंस PureMathematics का और AppliedMathematics का। ये तमाम ये अबव टेन ब्रांचेज ऑफ mathematics को हमने स्टडी कर लिया है। इनकी ये सब ब्रांचेज हैं PureMathematics और AppliedMathematics की। ये मेन ब्रांचेज हैं PureMathematics और AppliedMathematics, और इनकी ये सब ब्रांचेज हैं जो हम टेन डिस्कस कर चुके हैं। PureMathematics और AppliedMathematics का अब आपको आ, समझाने का मकसद ये है कि आपको ये जो टेन अबव ब्रांचेज हैं इनकी समझ लग गई है, डिटेल डिस्कशन हम कर चुके हैं। अब आपको इजी रहेगा कैटेगराइज करना कि कौन सी ब्रांचेज जो हैं वो PureMathematics में इंक्लूड होती हैं और कौन सी AppliedMathematics में इन्वॉल्व होती हैं।